हलो नमस्कार दोस्तों जैशी आराम कैसे हैं आप सब दोस्तों अपनी पिष्ली वीडियो में हमने बात किया था वैंटले नवादा वाइब्रेशन ऐसने मौनीटरिक सिस्टम के बारे में उसके सिस्टम आर्टेक्चर के बारे में और आज हम बात करने वाले हैं उसी system के field instruments के बारे में कि किस तरीके से हम उन system को check करते हैं किस तरीके से हम उन में mounting work करते हैं और इस पूरे complete topic को हमने अपने कुछ contents के तुरू कुछ questions के तुरू यहाँ पर outdown किया है और ये system जितना ही जरूरी है इसके installation work, checking work उसी तरीके से ये system हमारे interview point of view से भी बहुत ज़्यादा important होता है तो चलिए आप शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की तो सबसे पहले हम अपने बात करेंगे physical appearance के बारे में और जिन लोगों ने हमारी first वीडियो नहीं देखी उसका link हम अपनी description में दे देगे वहाँ पे आप system architecture की जो basic theory है उसे समझ जाएंगे और यहाँ पे हम physical appearance के उसकी बात करेंगे नमबर दो पे बात करेंगे field to system architecture मतलब field में हमारा field instrument लगा हुआ है उसको हम किस तरीके से अपने system तक communicate कराएंगे किस तरीके से हम उसका wiring configuration करते हैं हम यह समझेंगे उसके बाद how to check vibration sensor हमारे पास एक vibration sensor आगया बेंटले निवाड़ागा तो उसे हम किस तरीके से verify करेंगे कि वो सही है या खराब है उसी तरीके से हम उसकी extension cable को चेक करेंगे फिर चेक करेंगे कि हम जो हमारा RPM sensor है उसे हम क्या से चेक करेंगे कि वो सही है या नहीं सही है उसके बाद six number पर आता how to mount vibration sensor हमने vibration sensor को turbine पे लगाने के लिए जा रहे हैं तो हम उसे किस तरीके से लगाएंगे और किन-किन चीजों का ध्यान रखेंगे ताकि वो हमें accurate proper reading दे without any defect फिर हम बात कर लेंगे RPM sensor को किस तरीके से mount करते हैं और last में हम बात करेंगे minus 10 volt DC in vibration sensor कि हम minus 10 volt DC पर ही set क्यों करते हैं और इसके अलाबा भी और बहुत सारे questions बनते हैं वो हम अपने third part में cover करेंगे तो ये सारे points हमारे turbine के लिए एक turbine engineer के लिए instrument engineer के लिए बहुत जादा important होते हैं जो हर एक बंदे को पता हो नहीं चाहिए तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले points से तो अभी हम आच चुके हैं अपने vibration monitoring system के सामने तो सबसे पहले देख लेते हैं ये हमारी दो power supply यहाँ पे दी होती है currently यहाँ पे सिर्फ एकी power supply है जिसकी LED यहाँ पे आपको supply होके दीख रहा है जो redundant power supply है यहाँ पर अभी available नहीं है second है हमारा transient data interface module या TDI module तो यह हमारा reset button है यह हमारे 3-4 LEDs है जो हम आपको पहले discuss कर चुके हैं यह आपका rack address define करने के लिए हम यहाँ से communicate कराते हैं अपने system के साथ यह हमारा configuration port अगर हमें कोई भी configuration इसमें करना है तो यहाँ से हम communicate कराएंगे अपने system के साथ और यहाँ पर यह देखे जो मैंने number आपको बताये थे 3500-15 इसके बाद हमारा TDI module 22M दिखा रहा है यहाँ पर उसके बाद हमारे जो vibration या seismic monitor है यह हमारे एक, दो, तीन, चार, पाँच यहाँ पर लगे हुए हैं पाँच का मतलब है 20 बीस vibration sensors को हम monitor कर सकते हैं यह हमारे LED indications जो हम आलेड़ी आपके साथ discuss कर चुके हैं उसके बाद आता है हमारा four channel relay module यहाँ पर चारों के देखे अलग-अलग indications दे रखे हैं कि कौन सा channel हमारा bypass है, faulty है इसके बाद हमारे जो next जो हमारे यह सब हैं यह सब हमारे future expansion के लिए हैं, यहाँ पर हमें इनको निकालना है और जो कोई भी module हम यहाँ पर insert करना चाहें कर सकते हैं, उसके बाद देखें यहाँ पर communication gateway module है 350092 और next है हमारा VGA display module जो कि हमारा 94 M के नाम से है तो यह है total हमारा Bentley Nevada का vibration monitoring system और इसकी नीचे हमारा साथ में यह दे रखा है जो कि है हमारा remote display module तो अभी आपने वो live वीडियो देखी हमारे system architecture की तो अभी हम अपने दूसरे point की बात करते हैं कि field to system architecture तक हम कैसे पहुंसते हैं तो जैसे मान लीजी यह हमारी कोई turbine है यहाँ पर हमारा एक प्रॉक्सिमिटर के पास पहुंचती है जैसा हमारे फोटो में देख पार है यह हमारा एक प्रॉक्सिमिटर है और यह extension cable उस प्रॉक्सिमिटर के बीच में जो हमारा point होता है उसमें जाके फैरूल के तुरू वो हाइट हो जाती है और यहां से हमारे तीन connection आये जो कि हमारे यहां से उठकर सीधी हमारे Bentley Nevada system के जो हमारा module है उसकी पीछे side में उसका termination हो गया तो इस तरीके से हमारे turbine से vibration सबसे पहले हमारा vibration transmitter हो गया फिर यह हमारी extension cable हो गई उसके बाद हम proximity की बात करेंगे proximity proximity वो हमारा transducer है जो field से हमारे signal को receive करेगा और उसके बाद हमारे Bentley Nevada system के जो हमारा module है उस सक पहुचाएगा और वो module हमारा TDI module के तुरू communicate करेगा और हमारे system को आगे provide कराएगा same यही procedure हमारा RPM sensor के लिए भी रहता है तो अभी हम बात कर लेते हैं how to check vibration sensor vibration sensor को हम किस तरीके से चेक करते हैं यह हम live देखते हैं तो अभी हम पहुच चुके हैं अपने vibration probe को cross check करने के लिए कि किस तरीके से हम vibration probe को cross check करते हैं तो देखे यह होती हमारी sensor tip और यह हमारा जो sensor tip है यह poly ether ketone का होता है और यह बहुत ही sensitive होता है और यह हमारा जो sensor होता है वो proximity principle base पे होता है इस principle को detail में हम बाद में समझेंगे पहले यह देख लेते हैं कि अगर हमें यह चेक करना हो यह sensor हमारा healthy है या नहीं है यह किस तरीके से चेक करते हैं तो उसके लिए friends देखे यहाँ पर एक connector है इस connector में एक तीन surface है एक तो हमारा lock nut है जो कि हमारे उसको lock करके रखेगा second आप ध्यान से जब देखेंगे तो यहाँ पर एक outer surface भी है यह outer surface हमारा as a negative wire work करता है और इसके अंदर देखी एक चोटा ता pin है यह हमारा main sensor है जो कि हमारा इससे जुड़ा रहता है तो इसको check करने के लिए हम इसकी resistance test करते हैं इसके लिए क्या करेंगे हम अपना multimeter ले लेंगे multimeter से एक सबसे अंदर वाले wire को touch करेंगे एक wire से एक probe से और दूसरे वाले से outer surface में check करेंगे और फिर देखेंगे multimeter में कितना मिल रहा ह multimeter में अगर हमें 5 to 8 ohm के अंदर मिल रहा है तो इसका मतलब हमारा sensor जो है वो के condition में है इसको हम use कर सकते हैं तो यह procedure थी हमारी vibration sensor को check करने की vibration sensor को check करने के लिए हम 5 to 9 ohm का resistance चेक करते हैं और जब हम extension cable को check करते हैं extension cable को भी दोस्तों हम आपको live check कराते हैं बट क्या है न हमारी extension cable जो है वो field में हमारी dressing के साथ लगी हुई है इसलिए हम वह पर आपको check नहीं करा पाए simple है हमारा जो extension cable है उसके दोनों सिरों का जब हम resistance चेक करेंगे तो वो हमारा 5 to 20 ohm के बीच में आना चाहिए अगर ये resistance हमें extension cable का मिल रहा है तो इसका मतलब हमारी extension cable भी okay है उसके बाद हम बात कर लेते हैं how to check rpm sensor rpm sensor को किस तरीके से check करेंगे ये भी अपनी live video में देख सकते हैं तो अभी हम यह समझ लेते हैं कि हमारा जो rpm sensor होता है उसको हम किस तरीके से test करते हैं तो rpm sensor को भी test करने का सेम यही तरीका होता है इसमें देखिए यहाँ पर दो हमारे connector दे रखे हैं इन दोनों से हम इसका resistance टेस्ट करेंगे और वो resistance हमारा 800-200 ohm के बीच में आना चाहिए वैसे कर स्टेंडर्ड की बात की जाए तो हमारा ये 5 ohm से 500 ohm तक वैरी कर सकता है company to company हमने फिर से अपने मल्टी मीटर की दोनों प्रोव लिए और इनी दोनों points पे हमने touch कराया और उसकी बाद हमने मल्टी मीटर को देखा कि मल्टी मीटर में हमें कितना so हो रहा है मल्टी मीटर में मिल रहा है हमें 189 ohm इसका मतलब हमारा ये जो आर्पियम सेंसर है ये पूरी तरीके से healthy है इसको हम अपने टर्वाइन में use कर सकते हैं तो friends अभी हमने देखा कि हम आर्पियम सेंसर को किस तरीके से चेक करते हैं इसके साथ हम ये भी समझ लेते हैं कि vibration sensor और आर्पियम सेंसर का principle क्या होता है जो हमारा vibration sensor होता है वो हमारा addy current principle पे काम करता है और जो हमारा rpm sensor या जिसे हम magnetic pick up sensor भी बोलता है ये हमारा variable reluctance principle पे काम करता है जो कि हमारे एक faraday's का एक नियम ही है faraday's law के अंतरगती आता है बट अगर हम उसे बोलेंगे faraday's law of variable reluctance इस पे हमारा rpm sensor वर्क करता है अब हम बात क sensor को हम किस तरीके से mount करेंगे तो जैसा कि हमारे फोटो में देख पा रहे है vibration sensor के उपर पूरी थ्रेड बनी हुई है और उसके उपर दो चेकनेट लगे हुआ है तो इन चेकनेट को जो हमारा turbine का जो appropriate location है वहाँ पे हम इसे mount करता है और उसके बाद जो हमारा लगाएंगे और हम यह देखना start करेंगे कि vibration sensor को हमें माइनस 10 वोल्ट पे set करना है और इस माइनस 10 वोल्ट को हम बोलते हैं gap voltage गैप voltage अगर हम माइनस 10 वोल्ट सेट कर देते हैं तो हमारा उस समय vibration 0 दिखाना चाहिए और इसके लिए माल लीजिए हम जब अपना sensor को इसका दोस्तों ध्यान रखिएगा इसके बाद हम बात कर लेते हैं how to mount RPM sensor RPM sensor को हम किस तरीके से mount करेंगे देखे RPM sensor और जो soft की बीच की जो distance होती है उसे हम air gap बोलते हैं जबकि हम vibration sensor के बीच में क्या हम बात कर रहे थे जब हमारा soft और vibration sensor इन दोनों की बीच की जो gap होती है उसे gap voltage बोलते हैं इन दोनों का ध्यान रखिएगा क्योंकि ये दोनों कोशन ही interview point of view से बहुत ज़्यादा important है कि gap voltage और air gap इन दोनों में क्या अंतर है और किस case में हम air gap की बात करेंगे और किस case में हम gap voltage की बात करेंगे तो जब हम rpm sensor को mount करेंगे तो उसके लिए हम filler gauge का use करते हैं जैसा कि आप हमारे फोटो में देख पा रहे हैं filler gauge हमारे SS की कुछ strips होती है जो कि different different size की होती है जिसे 0.8, 0.5, 0.9, 1.5 तो basically जो हम अपना rpm sensor mount करते हैं different different company, different different turbine के according 0.5 to 1.5 इसका set करते हैं और mostly अगर माल लेजिए आपके पास कोई catalog नहीं है तो हम उस sensor को 0.8 या 0.9 पे set कर सकते हैं अब इसके आगे की बात कर लेते हैं y-10 volt dc कि जब हम vibration sensor को जब mount करते हैं तो minus 10 volt dc ही क्यों set करते हैं एक लिए दोस्तों क्या होता है, Bentley Nevada system का जो range होता है minus 2 volt dc से हमारा minus 18 volt dc होता है अब अगर हम इसकी बीच की distance निकाले, minus 2 to minus 10 and minus 10 to minus 18 dc निकालते हैं तो हम देखेंगे minus 2 to minus 10 के बीच में भी 8 volt का gap है और minus 10 to 18 के बीच में भी हमारा 8 volt का gap है मतलब इन दोनों में ही हमारा 8,8 volt का हमें दोनों side ही margin मिल जा रहा है अगर इस case में हम बीच और बीच में अगर हम खड़े हो जाते हैं तो हमें left और right दोनों side के ही vibrations को हम judge कर सकते हैं left, right मतलब दोस्तों हम plus में भी vibration को measure कर सकते हैं और minus side में भी vibration को measure कर सकते हैं इसके लिए हम जो gap voltage set करते हैं वो minus 10 volt DC set करते हैं तो ये तो थे दोस्तों कुछ basic questions हमारे वेंटले निवाड़ा vibration monitoring system को लेके इसके अलावा भी बहुत सारे questions हमारे बनते हैं जैसे vibration sensor का हमने principle तो जान लिया कि उसका principle क्या है बट detail में उसका principle क्या है अभी हमें discuss करना बाकि है उसी तरीके से हम RPM sensor या magnetic pickup sensor के principle के बारे में बात करेंगे next point में हम ये भी बात करेंगे जो हम minus 10 volt DC जो हम दे रहे हैं उसे minus में क्यों रखा हम plus में भी दो रख सकते थे और mostly हमारे जो instrument system होते हैं सबी के सबी हमारे create होते हैं बनते हैं जो हमें पता होने चाहिए और वो सारे questions हम अपने अगले part में cover करेंगे तो दोस्तों होग कि आपको ये सारे point अच्छे से clear हो गए होंगे अगर नहीं clear होते हैं तो आप हमें comment के थुरू हम से वो questions पूस सकते हैं और जिन लोगों ने हमारी पहली वाली वीडियो नहीं देखिए वो comment section में जाके हमारे description को देखें उसमें हमारा जो पहली वीडियो है उसका link आपको मिल जाएगा तो दोस्तों तब तक के लिए जाए शिया राम